दोस्तों 2021 में WWE ने सात Indian Wrestlers को निकाल दिया है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि कितने Indian रेसलर WWE में अभी है। तो दोस्तों यहाँ पर सात रेसलर्स निकालने के बाद सात ही रेसलर्स बचे हैं, जिनमें सात नंबर पे आती है संजना जॉर्ज नाम की एक फीमेल रेसलर, जो कि एक एमएमए स्टार है और केरला से है। दोस्तों संजना जॉर्ज की अभी एज है 26 और प्रो रेसलिंग में आने के पहले उन्होंने किक बॉक्सिंग भी की हुई है। दोस्तों 2019 के एक ट्रायआउट में 3000 लोगों के बीच में कुछ चुनिंदा रेसलर्स को WWE ने चुना था। उनमें से ही एक है संजना जॉर्ज। 24 अप्रैल 2021 में इन्होंने WWE साइन की और अभी इनका रिंग नेम है विश कन्या और अभी ये WWE परफॉर्मेंस सेंटर में अपनी ट्रेनिंग पूरी कर रही है, इसलिए इनका अभी तक डेब्यूट नहीं हुआ है। और दोस्तों एक इंटरव्यू में उन्होंने ऐसा भी कहा, द रॉक और रोंडा राउजी इनके इंस्पायरेशंस है। फिर दोस्तों छह नंबर पे आते हैं रोहन राजा, जो कि Indian Origin के रेसलर हैं। और दोस्तों रोहन राजा ने W W N X T UK में साइन किया है, क्योंकि उनका जन्म हुआ था ब्रिटिश में। 2021 के अप्रैल महीने में इनका NXT UK में डेब्यूट भी हुआ है, जहां पे उनको टोमैन नाम के एक रेसलर से हार का सामना करना पड़ा। फिर दोस्तों पांच नंबर पे आते हैं गुरुराज, जिनका ही असली नाम है लक्ष्मीकांत राजपूत, जिन्होंने ट्रेनिंग ली है द ग्रेट खली और डब्ल्यू डब्ल्यू परफॉर्मेंस सेंटर में। ये भी दोस्तों 2019 के ट्रायआउट में सेलेक्ट हुए थे। दोस्तों ये 2015 से प्रो रेसलिंग में है, लेकिन 2019 में इन्होंने डब्ल्यू डब्ल्यू साइन की और 2021 में इनका सुपरस्टार स्पेक्टेकल में एक स्पेशल डेब्यूट हुआ, क्योंकि इनकी मैच थी फिन बैलोर के साथ। और दोस्तों आजकल इनकी मैचेस हो रही है W W two zero five live events में। फिर दोस्तों चार नंबर पे आते हैं हमारे महाभारत के भीम, एक एक्टर और रेसलर सौरव गुर्जर, जो कि नेशनल किक बॉक्सिंग में गोल्ड मेडलिस्ट है। दोस्तों इन्होंने 2018 में डब्ल्यू डब्ल्यू साइन की। 2020 के मार्च महीने में मैट रिडल को अटैक करते हुए उनका एनएक्सटी में डेब्यूट भी हुआ और तब उनके साथ रिंकू सिंह भी थे, यानी कि अभी के वीर महान। इसके बाद दोस्तों डब्ल्यू डब्ल्यू ने वीर महान को मेन रोस्टर में भेज दिया रॉ में और सौरव गुर्जर के लिए कहा कि अभी के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू के पास उनके लिए कोई प्लान्स नहीं है, इसलिए उन्हें इंडिया भेज दिया है और अभी वो शायद उनके एक्टिंग में यानी किसी मूवी के शूटिंग में बिजी है। लेकिन दोस्तों कभी ना कभी हमें सौरव गुर्जर का रिटर्न देखने को मिल सकता है या कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट तो आ ही सकता है। फिर दोस्तों तीन नंबर पे आते हैं शैंकी सिंह, जो कि अभी जिंदर महल के साथ डब्ल्यू डब्ल्यू स्मैकडाउन में परफॉर्म कर रहे हैं। दोस्तों इनकी जर्नी तो रोड से करोड़ जैसे साबित हो रही है, क्योंकि वो डब्ल्यू डब्ल्यू में अभी काफी ऊपर के मुकाम तक पहुंच गए हैं। दोस्तों इन्होंने 2015 में प्रो रेसलिंग में कदम रखा, जहां पर वो सी डब्ल्यू में काफी फेमस हुए। द ग्रेट खली से तगड़ी ट्रेनिंग भी ली, वहां पे वो C W world heavyweight champion भी बने। फिर दोस्तों 2020 में वो डब्ल्यू डब्ल्यू में आए, जहां पर हमें वो पहली बार देखने को मिले डब्ल्यू डब्ल्यू सुपरस्टार स्पेक्टेकल में। फिर डब्ल्यू डब्ल्यू रॉ में जिंदर महल और वीर के साथ उनका अपीयरेंस हुआ बहुत बार। और फिर दोस्तों डब्ल्यू डब्ल्यू में उनको और जिंदर महल को स्मैकडाउन में ड्राफ्ट किया। और अभी लास्ट टाइम हमें वो देखने को मिले थे सर्वाइवर सीरीज के बैटल रॉयल में, जहां पे ओमोस नाम के एक बड़े रेसलर ने उनको एलिमिनेट किया। फिर दोस्तों दो नंबर पे आते हैं वीर महान यानी कि रिंकू सिंह राजपूत। दोस्तों वीर एक फॉर्मर प्रोफेशनल बेसबॉल प्लेयर है, जो कि मिलियन डॉलर आर्म नाम के फ़िल्म के एक सब्जेक्ट है। 2018 में इन्होंने डब्ल्यू डब्ल्यू साइन की, उसके बाद वो कई बार एनएक्सटी लाइव इवेंट्स में दिखाई दिए। उसके बाद वो सौरव गुर्जर के साथ टैग टीम करके कई मैचेस में दिखाई दिए। इसके बाद वीर जिंदर महल और शैंकी सिंह रॉ में भी दिखाई दिए और अब उन्हें डब्ल्यू डब्ल्यू ने रॉ में एज अ सिंगल रेसलर भेजा है। दोस्तों, वीर का डब्ल्यू डब्ल्यू रॉ में डेब्यूट भी हो चुका है, जहाँ पे उन्होंने हराया है जॉन मॉरिसन को। और दोस्तों डब्ल्यू डब्ल्यू के इंडियन फैंस को वीर महान से काफ़ी उम्मीदें हैं। फिर दोस्तों, एक नंबर पे आते हैं मॉडर्न डे महाराजा जिंदर महल, जिन्होंने की अपने पैर डब्ल्यू डब्ल्यू में अच्छी तरह से जमा लिए हैं। दोस्तों, जिंदर महल 2010 से डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ है। हालाँकि वो बीच में कई गायब भी हुए थे, लेकिन 2016 में उनका रिटर्न हुआ और अब वो ड्रू मैकेंटायर के साथ फ्यूड में दिखाई देते हैं। दोस्तों, जिंदर महल की डब्ल्यू डब्ल्यू जर्नी काफ़ी बड़ी है, जहाँ पे उनकी अचीवमेंट्स भी अच्छी है। जिंदर महल एक बार बने थे डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियन, उसके बाद एक बार बने थे यूनाइटेड स्टेट चैंपियन और उसके बाद एक बार बने थे twenty four into seven champion. तो दोस्तों, अभी के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू में यही सात Indian Wrestlers हैं और एक इंडियन फीमेल रेसलर थी सरीना संधू, जो कि हमें दिखाई दी थी सुपरस्टार स्पेक्टेकल शो में शार्लेट फ्लेयर के साथ। लेकिन दोस्तों, हमें पता चला है कि वो एक एज अ गेस्ट आई थी डब्ल्यू डब्ल्यू में, उनका कोई भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले किसी वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank for watching, bye bye.